नमस्कार, HamariRai में आपका स्वागत है। मैं हूँ राजीव। उत्तरप्रदेश में मुख्यमंत्री आदित्यनाथ योगी क्या अब अदालत का दायित्व भी खुद संभालने लगे हैं? क्या जज बनकर अब इंसाफ भी वही करेंगे? ये सवाल हम इसलिए कर रहे हैं क्योंकि उन्नाव सामूहिक दुष्कर्म मामले में जिस भाजपा विधायक कुलदीप सिंह सेंगर पर पीड़ित परिवार ने आरोप लगाया है, उसे सोमवार को आदित्यनाथ योगी ने तलब किया था। मुख्यमंत्री योगी से मुलाकात के बाद विधायक महोदय ने अपनी सफाई पेश की और इसके बाद मीडिया से भी विधायक महोदय रूबरू हुए और कहा कि ये उनके खिलाफ साजिश है, इसलिए वो किसी भी जांच के लिए तैयार हैं। उनके ऊपर लगाए गए आरोप बेबुनियाद हैं, जबकि दूसरी तरफ मुख्यमंत्री महोदय का कहना है कि मामले की जल्द से जल्द जांच कराकर दोषियों के खिलाफ कार्रवाई की जाएगी। अब यहां जल्द से जल्द का क्या मतलब है वो समझ में नहीं आया। अगर ये मामला दो चार दिन पहले का होता और तब योगी जी तुरंत इंसाफ करने की बात कहते तब तो उनकी न्याय के प्रति गंभीरता समझ में आती, लेकिन ये मामला तो पिछले साल जून का है, मतलब लगभग एक साल पुराना मामला है। यानी उत्तरप्रदेश में भाजपा की सरकार बनने के कुछ महीनों बाद ही भाजपा विधायक पर पीड़िता और उसके परिवार ने गैंग रेप का गंभीर आरोप लगाया था। दरअसल उन्नाव के माखी थाना क्षेत्र की रहने वाली पीड़ित महिला का कहना है कि विधायक कुलदीप सिंह सेंगर और उसके गुर्गों ने बंधक बनाकर उसे कई बार उसका रेप किया। कायदे से किसी महिला के ऐसे आरोप पर तुरंत कार्रवाई होनी चाहिए थी, आरोपियों के खिलाफ पुलिस में मामला दर्ज होना चाहिए था, लेकिन जो भाजपा सरकार बेटी बचाओ बेटी पढ़ाओ का नारा देती आई है, उसी की सरकार वाले प्रदेश में ऐसा नहीं हुआ। हार थक कर पीड़ित महिला के पिता और चाचा ने हिम्मत कर खुद ही अदालत में धारा एक सौ छप्पन तीन के तहत अर्जी दाखिल की। आपको पता ही है कि किसी संज्ञेय मामले में यानी कॉग्निजेबल मामले में अगर पुलिस एफआईआर दर्ज नहीं करती है तो सीआरपीसी की धारा एक सौ छप्पन तीन के तहत शिकायती पक्ष अदालत में सुनवाई की अपील कर सकता है। पीड़ित परिवार ने इसी धारा के का सहारा लिया, यानी साफ है कि पुलिस ने उसकी शिकायत दर्ज नहीं की होगी। पुलिस ने विधायक महोदय पर तो कोई कार्रवाई नहीं की, अलबत्ता पीड़िता के पिता को इस 4 अप्रैल को यानी इसी महीने के 4 अप्रैल को कस्टडी में लिया और बताया जाता है कि इससे पहले 3 अप्रैल को कुलदीप सेंगर के भाई ने उन्हें पिटवाया भी था। 9 अप्रैल को पीड़ित महिला के पिता की पुलिस कस्टडी में ही मौत हो गई। पोस्टमार्टम रिपोर्ट में भी यही कहा गया है कि बेरहमी से पिटाई के कारण पीड़िता के पिता की मौत हुई है। लेकिन यूपी के एडीजी लॉ एंड ऑर्डर का कहना है कि बिना जांच के किसी भी नतीजे पर पहुंचना जल्दबाजी होगी। तो साहब जांच तो करवाइए ना।
लगभग एक साल से एक युवती अपने ऊपर हुए अन्याय के लिए इंसाफ की गुहार लगा रही थी। उसका परिवार तमाम धमकियों के बीच जिंदा रहने की कोशिश कर रहा था। उसके पिता को न जाने किस जुर्म की, किस जुर्म में पुलिस हिरासत में लिया गया, जहां उसकी मौत हो गई, जबकि जिस पर आरोप लगाया गया वो खुलेआम मुख्यमंत्री से, यानी वो विधायक सेंगर खुलेआम मुख्यमंत्री से मिलकर आता है और पुलिस विभाग के बड़े साहब कह रहे हैं कि जांच के बिना किसी नतीजे पर पहुंचना जल्दबाजी होगी। समझ नहीं आता कि पुलिस और सरकार जनता की हिफाजत के लिए है या नेताओं की। फिलहाल पुलिस ने कुलदीप सिंह सेंगर के भाई अतुल सेंगर को गिरफ्तार किया है, लेकिन इसके बाद मामले की जांच किस गति से आगे बढ़ेगी इस बारे में क्या कहा जा सकता है। सरकार ने जांच के लिए एसआईटी का गठन कर दिया है, लेकिन उसकी उपयोगिता भी तभी मानी जाएगी जब दोषियों को कड़ी सजा मिलेगी। अभी तो ऐसी कोई सूरत दिख नहीं रही, क्योंकि सत्तारूढ़ दल के विधायक पर आरोप है कि उसने अदालत से पहले अपनी सफाई मुख्यमंत्री के दरबार में पेश की है। लोकतंत्र में तो इंसाफ का तकाजा ऐसा नहीं होना चाहिए, ये तो राजशाही या तानाशाही का तरीका लगता है। खैर, पीड़िता को जल्द से जल्द इंसाफ मिले, यही कामना है। तो आज के लिए बस इतना ही। देखते रहिए DB Live. नमस्कार।